हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे फाइन ऑर्गेनिक्स इंडस्ट्रीज़ की। काफ़ी बढ़िया शेयर है, काफ़ी मल्टीबैगर रिटर्न भी दिए हैं। इसके अंदर अगर देखें तो आप नज़र रख सकते हैं। अभी जो देखें तो टेक्निकली अगर देखें तो ये हाईली ओवरसोल्ड है डेली बेसिस के ऊपर, साथ ही साथ वीकली बेसिस के ऊपर भी। सबसे पहले तो इसके फंडामेंटल भी हम देखेंगे। इनके अंदर आप शॉर्ट टर्म के लिए भी इसके ऊपर नज़र रख सकते हैं और लॉन्गर टर्म के लिए भी। लेवल्स क्या रह सकते हैं वो भी हम चर्चा करेंगे। कंपनी का बिजनेस अगर बात करें तो थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। यहाँ पर अगर देखें तो कंपनी जो है ये मैन्युफैक्चर करती है, जैसे कि मैन्युफैक्चरर्स है, प्रोसेसर है, सप्लायर्स है, डिस्ट्रीब्यूटर्स, फिर डीलर्स भी है। साथ ही साथ यहाँ पर अगर देखें तो इंपोर्टर एक्सपोर्टर भी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और ये कंपनी काम क्या करती है तो ओलियो केमिकल्स बेस्ड एडिक्टिव जो है फूड के अंदर देख लीजिए, प्लास्टिक के अंदर देख लीजिए, कॉस्मेटिक के अंदर देख लीजिए, वहाँ पर जो है ये सारा का सारा प्रोडक्ट जो है यूज़ होता है। तो काफ़ी बढ़िया कंपनी है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसका जो मार्केट कैप अगर देखें तो अभी बारह हज़ार सात सौ करोड़ है, ऊपर से काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुका है। ये सात हज़ार तीन सौ करोड़ के, सॉरी, सॉरी, सात हज़ार तीन सौ रुपये के आसपास का हाई बनाया था, अभी चार हज़ार रुपये के ऊपर है। अपने लोवेस्ट लेवल के आसपास अभी काम कर रहा है। इसका लो जो है तीन हज़ार आठ सौ के आसपास था, पाँच रुपये की फेस वैल्यू है। इसकी रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय ज़रा देखिए अड़तीस परसेंट, रिटर्न ऑन इक्विटी अगर देखें तेईस परसेंट, काफ़ी अच्छा बिजनेस यहाँ पर लग रहा है। और ये कंपनी जो है मुझे इसका फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, तो लॉन्गर टर्म में तो ये काफ़ी बेहतर कर सकता है। फिलहाल अगर देखें तो इसके क्वार्टरली रिजल्ट भी हम देख लेते हैं, बहुत ही अच्छे बढ़िया रिजल्ट आए थे। अगर दिसंबर तो दिसंबर अगर इसके रिजल्ट देखें तो इसके रेवेन्यू के अंदर चार सौ तिरसठ करोड़ से बढ़कर सात सौ साठ करोड़ रहा। साथ ही साथ इसका मुनाफा अगर देखें तो बावन करोड़ से लेकर एक सौ छः करोड़, मतलब कि डबल ऑलमोस्ट जो है हो चुका है। और अब इसके ईयरली रिजल्ट भी हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो 2021 से अगर बात करें ये पिछले ती-, तीन सालों की, तो रेवेन्यू के अंदर अच्छी खासी बढ़त देखने को मिली। रेवेन्यू ऑलमोस्ट जो है तीन गुना हो चुका है, ग्यारह सौ करोड़, ग्यारह सौ तैंतीस करोड़ से बढ़कर तीन हज़ार तैंतालीस करोड़ के आसपास आने की संभावना है। जो एक क्वार्टर का रिजल्ट जो है वो आना बाकी है मार्च महीने का। साथ ही साथ अगर इसके नेट प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो वो तो इसके अंदर तो अगर आप देखें तो मल्टीपल अगर ये हो चुका है 120 करोड़ से बढ़कर इस साल पूरे साल के अंदर अगर देखें तो 600 करोड़ तक की आसपास आने की संभावना है। तो काफ़ी बढ़िया बात है। और इसका ईपीएस अगर देखें तो अनुमानित ईपीएस अभी एक सौ बयानवे रुपये जो है आ सकता है, काफ़ी बढ़िया बात। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो और एक चीज़ और आपको बता दूं कि इसके अंदर अगर आप देखें तो इस दिसंबर से, पिछले दिसंबर से मार्च महीने का जो रिजल्ट है वो अच्छा आया था, जैसे कि 52 करोड़ सा इसका जो नेट प्रॉफिट है वो 122 करोड़ हो गया था। तो इस दिसंबर से आने वाला इस मार्च का क्वार्टर जो का जो रिजल्ट है, क्वार्टर फोर का रिजल्ट, वो अच्छे आने की उम्मीद है। और यहाँ पर आगे इसके पीयर कंपैरिजन भी देख लेते हैं। तो इसके ये सारे के सारे लिस्टेड पीयर से ये फाइन ऑर्गेनिक का शेयर है जो सबसे नीचे है। अब ये इक्कीस के पी, ये पी रेशियो के ऊपर काम कर रहा है। अगर पी रेशियो की कैलकुलेशन करें तो इसकी जो एवरेज है सारे के सारे लिस्टेड पीयर्स की वो बीस के आसपास है। तो अभी आप ये मानकर चल सकते हैं कि अभी ये फेयर प्राइस के ऊपर अवेलेबल है फिलहाल। बाकी दूसरे कुछ जो है इसके पीयर्स वो कुछ महंगे हैं, कुछ सस्ते हैं। और इसकी बोरो बैलेंस शीट भी देख लेते हैं। इसके अंदर जो इसकी ये बोरोविंग है, मतलब कि कर्जा कितना है कंपनी के ऊपर, तो बिल्कुल अगर आप देखें तो बहुत ही कम है, सिर्फ और सिर्फ पैंतालीस करोड़ का कर्जा, जो कि प्रीवियसली अगर आप प्रीवियस क्वार्टर में ये मार्च 2019 मार्च 2020 के अंदर अगर आप देखोगे तो उससे तो काफ़ी कम है, लेकिन तब भी कुछ ज़्यादा कर्जा इसके ऊपर था नहीं। लेकिन सितंबर 2022 में अगर बात करें तो सिर्फ और सिर्फ पैंतालीस करोड़ का कर्जा।
और साथ ही साथ इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देख लेते हैं। काफ़ी यहाँ पर अगर देखें तो मजबूत शेयर होल्डिंग पैटर्न है। प्रमोटर के पास अगर देखें दिसंबर क्वार्टर के अंदर सेवेंटी फाइव परसेंट का हिस्सा है। हाँ, एफ आई एस जो है इसके अंदर थोड़ी सी बिकवाली कर रहे हैं। आई थिंक इसी वजह से जो है शेयर का प्राइस गिर रहा है। लेकिन साथ ही साथ अगर आप देखें तो डी आई एस के पास अच्छा खासा माल अवेलेबल है, तो कहीं ना कहीं डी आई एस जो है और भी इसके अंदर इंटरेस्टेड हो सकते हैं जब ये इसकी ये फेयर प्राइस के ऊपर आएगा तब। अभी भी अगर देखें तो कहीं ना कहीं ये फेयर प्राइस के आसपास ही है, तो डी आई एस जो है वापस से जो है इसके अंदर एक इंटरेस्ट ले सकते हैं। और ये सितंबर क्वार्टर से अगर आप देखें तो थोड़ा सा डी आई एस ने अपना जो है स्टेक इसके अंदर इंक्रीज़ किया हुआ है। पब्लिक के पास सिर्फ और सिर्फ साढ़े सात परसेंट का माल अवेलेबल है। तो ऐसी कंपनियाँ जो है मुझे अच्छी लगती है जहाँ पर पब्लिक का जो है होल्डिंग जो है वो कम रहती है और बड़े प्लेयर्स के पास होल्डिंग ज़्यादा रहती है। अब इसके चार्ट के ऊपर चर्चा कर लेते हैं। तो आ, ये इसका सबसे पहले तो डेली चार्ट हम देखेंगे। आज इसका प्राइस अगर देखें तो इकतालीस सौ और अट्ठाईस रुपये के ऊपर इसने क्लोजिंग दी है। लो के बिल्कुल नज़दीक क्लोजिंग दी, हालांकि हाई जो है वो चार हज़ार तीन सौ तक गया था ये, लेकिन वहाँ पर ये टिक नहीं पाया इस कैंडल को अगर आप देखोगे तो। लेकिन इसका आर एस आई अगर आप देखें तो ये ट्वेंटी थ्री हो गया है, तो ये हाईली ओवरसोल्ड है। तीस के नीचे आता है तब ओवरसोल्ड करते हैं और बीस के आसपास आता है तब इसको हाईली ओवरसोल्ड करते हैं। <clears throat> लेकिन ऊपर में ये अभी भी टिक नहीं पा रहा है, तो थोड़ी सी पेन इसके अंदर और हो सकता है। इसके जो अंदर आगे हम देखेंगे इसका वीकली चार्ट भी मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। इसके अंदर भी अगर देखें तो इसका आर एस आई अगर देखें तो ये ट्वेंटी सिक्स के आसपास आ गया है। तो ये वीकली चार्ट के ऊपर भी अगर देखें तो ये ओवरसोल्ड हो गया है, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पिछले काफ़ी महीनों से, ये काफ़ी वीक से काफ़ी महीनों से जो इसके अंदर एक लगातार गिरावट ही चल रही है। तो हो सकता है कि कुछ बड़े प्लेयर्स को ये पता हो कि इसकी जो ग्रोथ है वो आने वाले तीन से छः महीनों तक जो है थोड़ी सी स्लो डाउन रहे, लेकिन उसके बाद जब इकोनॉमिक के अंदर, क्योंकि मार्केट के अंदर भी अभी थोड़ा सा स्लो डाउन है, लेकिन मार्केट जैसे ही मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो मंदी है ये कोई मार्केट क्रैश या ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन ये एक स्लो डाउन हो सकता है आने वाले तीन से छः महीनों तक। उसके बाद स्थिति जो है वापस से सुधर जाएगी, ऐसा मुझे लग रहा है। तो वापस से ऐसी कंपनी जो इसके फंडामेंटल्स इतने स्ट्रॉन्ग है, जितने जिसके ऊपर कर्जा भी कम है, तो इसके अंदर भी एक देखें तो अच्छा खासा रिटर्न और अच्छा खासा एक रिवाइवल आ सकता है। साथ ही साथ अब इसके मंथली चार्ट मैंने आपको दिखाया है, थोड़ा सा लंबा चार्ट है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर ये दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार अठारह में हज़ार रुपये से भी नीचे था, वहाँ से लेकर अब तक इसके अंदर देखें तो इसने सात हज़ार रुपये से ऊपर के जो है एक हाई बनाया था। तो अच्छे खासा मल्टीबैगर रिटर्न दिए हैं, सात आठ गुना शेयर हो गया, हो गया था। और फिर से जो है जब स्थिति सुधरेगी तो ऐसे ही रिटर्न की इसके अंदर एक उम्मीद है। अब इसके अंदर अगर आप देखोगे तो पहले तो आपको मैं वीकली चार्ट के ऊपर फिर से ले जाना चाहूँगा, क्योंकि इसका अभी फ़िलहाल अगर देखें तो सपोर्ट कहाँ पर है ये आप ज़रूर देख लीजिए। चार हज़ार रुपये का अगर देखें तो एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट भी है, साथ ही साथ यहाँ पर इसने जो है कुछ वक्त भी बिताया था पिछले आ, साल के अंदर दो हज़ार बाईस के अंदर। ये वीकली चार्ट है, काफ़ी महीनों के अगर देखें तो चार हज़ार के आसपास रेजिस्टेंस का सामना भी किया था जब इसके अंदर तेज़ी आ रही थी और एक सपोर्ट का काम भी किया था। तो अभी उसी लेवल के आसपास है, तो एक तो चार हज़ार रुपये जो कि एक अच्छा खासा सपोर्ट बन सकता है। उसके बाद अगर आप देखोगे दूसरा सपोर्ट जो कि तीन हज़ार पैंतीस पैंतीस सौ के आसपास, तीन हज़ार पाँच सौ के आसपास का सपोर्ट यहाँ पर, क्योंकि दो सौ वीक का मूविंग एवरेज है। तो अब दूसरा support in the round figure अगर आप गिनो तो पैंतीस सौ के आसपास का सपोर्ट आप लेकर चल सकते हो। और इन दोनों के बीच में चार हज़ार और तीन हज़ार पाँच सौ के बीच में अगर देखें तो तीन हज़ार आठ सौ भी अगर देखें तो एक वो भी कहीं ना कहीं एक सपोर्ट बन सकता है इसके लिए। तो ये तीनों ही सपोर्ट जो है आप इसको नोट करके रख सकते हैं। और यहाँ पर भी अगर आप देखोगे मंथली चार्ट के अंदर इस कैंडल को ज़रा आप देखें थोड़ा सा आपको जूम कर देते हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे ये जो कैंडल है इसके अंदर अगर देखें तो इसने जो पैंतीस सौ के आसपास का एक हाई बनाया था, उसके बाद यहाँ पर एक अच्छा खासा करेक्शन भी आया था, तीन हज़ार तक गया था, उसके बाद इस जो है इसके अंदर तेज़ी आई थी। तो जब ये इसको आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने टिक किया हुआ है, ये पैंतीस सौ का लेवल है। तो जब इसके अंदर तेज़ी आ रही थी तब ये रेजिस्टेंस का सामना कर, कर रहा था। तो अब जो है जो जब ये गिरे गिर रहा है तो वहाँ पर एक अच्छा खासा सपोर्ट भी इसके लिए बन सकता है। फिलहाल अगर हम बात करें फिर से इसका डेली चार्ट यहाँ पर मैंने लगाया है, तो अभी इसका प्राइस जो है चार हज़ार एक सौ है। तो मुझे ऐसा लग रहा है अब शॉर्ट टर्म की अगर बात करें तो शॉर्ट टर्म में इसके अंदर भी अगर देखें तो किसी को ट्रेड लेना है तो वो ले सकते हैं, क्योंकि अपने जो सपोर्ट है उसके करीब है। और अगर आप चाहें तो आधा आधा करके बाई कर सकते हैं। मैं हमेशा कहता हूँ एक तो करंट मार्केट प्राइस के ऊपर, और ये बाई चांस चार हज़ार तक आता है तब, मतलब कि ये चार हज़ार हो भी सकता है या अभी नहीं भी हो सकता है कि कल परसों ही इसके अंदर कुछ जो है बाउंस बैक आए, या फिर चार हज़ार पचास तक आए, वापस उससे उसके बाद जो है इसके अंदर बाउंस बैक आए। और इसके अंदर अगर देखोगे तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये चार हज़ार तीन सौ से लेकर चार हज़ार पाँच सौ तक जा, जा सकता है अगर मार्केट के अंदर कुछ बाउंस बैक आता है तो। क्योंकि आज ही अगर आप निफ्टी के अंदर देखें तो एक नीचे से अच्छा खासा एक बाउंस बैक आया, तो हो सकता है कि ये बाउंस बैक थोड़ा सा इस सप्ताह की अगर बात करें तो थोड़ा सा मार्केट के अंदर एक बाउंस बैक देखने को मिले, या एटलीस्ट जो है ये गिरावट है वो थमती हुई देखने को मिले, तो इसके अंदर भी थोड़ा सा बाउंस बैक आ सकता है। तो इस स्ट्रेटजी से जो है आपको जो लॉस है वो कम रह सकता है। और जो स्टॉप लॉस हम हमेशा लें, अगर आप शॉर्ट टर्म बायर से हमेशा मैं कहता हूँ तो तीन हज़ार नौ सौ पचास रुपये के आसपास का स्टॉप लॉस जरूर ले, तो हंड्रेड रुपीज़ के आसपास का जो है इसके अंदर रिस्क है अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए trading करते हैं तो। एक तो इकतालीस सौ के ऊपर अगर आप अगर आप बाइंग करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, और चार हज़ार के ऊपर चार हज़ार पचास के आसपास की आपकी कॉस्ट हो सकती है, और तीन हज़ार नौ सौ पचास का स्टॉप लॉस सौ रुपये का रिस्क। और जो इसके अंदर रिवॉर्ड की अगर बात करें तो ढाई सौ से साढ़े चार सौ तक क्या मिल सकता है, जो कि तैंतालीस सौ से पैंतालीस सौ रुपये तक का इसके अंदर जो है एक टारगेट पॉसिबल है। साथ ही साथ अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए बाइंग करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो इसके ऊपर मैं हमेशा कहता हूँ कि आप एक साथ बाई, अगर आप जो थोड़ा थोड़ा कर बाई कर आप अगर आप करते हैं तो जो है ये ज़्यादा बेहतर रहता है। तो अगर आप इसके अंदर लॉन्ग टर्म के लिए बाइंग करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। और आप जो मैंने इसके अंदर सपोर्ट बताए उसी लेवल को जो है आप इसके ऊपर आप अपनी वॉच लिस्ट रख सकते हैं। और अगर टारगेट की बात करें तो सबसे पहले तो जो इसके अपना लाइफ टाइम हाई बनाया था सात हज़ार रुपये के ऊपर सात हज़ार तीन सौ, ये वहाँ तक जा सकता है इन द लॉन्ग टर्म, और उससे भी ऊपर ये जा सकता है जब कंपनी के जो प्रॉफिट और रेवेन्यू जो है, रेवेन्यू और प्रॉफिट वापस से जब बढ़ने लगेगा तो वापस से जो है इसके अंदर जो है तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो इसके ऊपर आप अपनी नज़र बना रखें। मुझ, मुझे ये कंपनी काफ़ी बढ़िया लग रही है। फिलहाल इसके अंदर अगर तीन से छः महीने तक की अगर बात करें थोड़ा सा पेन देखने को मिल सकता है, लेकिन आने वाले समय में उसके बाद की अगर लॉन्गर टर्म की बात करें, एक साल, दो साल, तीन साल, तो इसके अंदर जो है वापस से एक अच्छा खासा गेन देखने को मिल सकता है। तो इसके ऊपर आप अपनी नज़र बना के रखें। और आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ऐसे ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर लें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की recommendation नहीं है। Thank you.